नागपुर के Manas agro industries and sugar limited factory के Boiler में हुए विस्फोट से पांच लोगों की मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि चीनी कारखाना मानस समूह का हिस्सा है, जो पहले Purti power and sugar factory के रूप में जाना जाता था और जिसका स्वामित्व केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के परिवार के पास रहा है। पुलिस अधीक्षक राकेश ओला ने यह बताया कि कुछ मजदूर वेल्डिंग का कार्य कर रहे थे और उसी समय गैस रिसाव के कारण विस्फोट हो सकता है। पुलिस को शवों की बरामदगी से पहले गुस्साई भीड़ को शांत करना पड़ा और इसके बाद ही मृतकों को घटनास्थल से निकाला जा सका। शिवसेना नेता किशोर तिवारी ने घटना की गहन जांच की मांग यहां पर की है। तिवारी ने कहा कि मारे गए सभी मजदूर दलित हैं और फैक्ट्री प्रबंधन का ये दायित्व है कि वो पीड़ित परिवारों को एक एक करोड़ रुपए का मुआवजा दें।